अठारा महापूरानों में गरूर कुरान का महत्व बहुत अधीक है, इसमें एसी बहुत सारी बाते कही गई हैं, जिनका इंसान के जीवन से गहरा संब्द होता हैं, गरूर कुरान के अनुसार इंसान की कुछ आदतें गरीबी की वचह बनती हैं इन आदतों को अगर समय रहतें नहीं छोड़ा गया तो जल्द ही कंगाली का सामना करना पड़ता है आईए जानते हैं कौन सी वो आदतें हैं जो दरितरता का कारण बनती है नमस्कार दोस्तों आ अधि आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को लाइक से और और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें साथ ही डोटिफिकेशन बेल को आवसे ही प्रेस कर लें थाकि हमारे आने वाले हर लटेस्ट वीडियो की जानकारी आप तक ततकारी बहुंसके गरोड कुरान के अनुसार लालच करना अच्छा नहीं है कहावत भी है लालच इंसान को अंधा बना देता है लालची इंसान अधिक पाने की लालसा में बुड़े बार्ग पर चले लगता है ऐसे लोगों के पास धन ज्यादा वक्त तक नहीं टिकता है जो इंसान पैसों को जितना प्रश्टो जाती है और सभी ऐसे वेक्तियों के साथ भी छोड़ देते हैं ऐसे लोगों के साथ लक्ष्मी भी जादा देर तक नहीं देती और हात में आया पैसा धिरी धिरी जाने लगता है गरोर थी पुड़ान के अनुशार दूसरों का सोषन करने वाले लोग कभी भी AH नहीं रहते हैं इसका बुड़ा पड़ी नाम होता है ऐसे लोग जो गडीब जरुड़तमन का सोषन करके धन में धन कमाते हैं उनके पास पैसा अधिक समय तक नहीं टिकता है जहां भी गंदगी रहती है मालक्ष्मी ऐसे घर में कभी भी वास नहीं करती है जहां गंदगी का अमबार लगा है गंदे कपड़े कंगाली को दावत देते हैं ऐसे में जरूरी है रोजाना अशनान करने के बाद साप सुत्रे कपड़े और अगर हो सके तो जितने हलके रंग के कपड़े हों वो ज्यादा अच्छे काले रंग के कपड़े से थोड़ी दूरी बना कर रखें दोस्तों ऐसी और भी बहुत सारी ज्यानवर्दक जानकारी के लिए हमारे चैनल पर बने रहें अगले वीडियो में एक नई जानकारी क साथ फिर से मिलूंगी तब तक के लिए प्यार भड़ा नमस्कार दोस्तों